हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube चैनल Lo Samajh Lo में। मैं हूं प्रदीप कुमार। तो आज के इस वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं समाजशास्त्र का तीसरा पार्ट वीडियो। इसके पहले हमने फर्स्ट पार्ट और सेकंड पार्ट बिल्कुल अच्छे तरीके से पढ़ लिया था और ये हमारा तीसरा पार्ट वीडियो है। जैसा कि आप जानते हैं कि इस चैनल पर पाँच फाइव हंड्रेड क्वेश्चन का मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चनों का सीरीज चलाया जा रहा है, जो कि आपके एग्जाम में लगातार ये क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं कई वर्षों से। अगर आप इतने क्वेश्चन तैयार कर लेते हैं 500 क्वेश्चन, तो मैं आपको आशा दिलाता हूं कि आप बिल्कुल अच्छे मार्क आप अपने एग्जाम में ला सकते हैं। तो चलिए हम उन क्वेश्चनों को देखते हैं जो आपके एग्जाम में कई वर्षों से पूछे जा रहे हैं। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करना और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलना। तो चलिए हम देखते हैं क्वेश्चन को। पहला क्वेश्चन है हमारा, अनुसूचित जाति को पिछड़ा हिंदू किसने कहा? बताना आप सभी को, अनुसूचित जाति को पिछड़ा हिंदू किसने कहा? अनुसूचित जाति क्या होते हैं? जाति तीन प्रकार के होते हैं, सामान्य, अनुसूचित, बैकवर्ड। और ये अनुसूचित जात जो लो कैटेगरी के लोग आते हैं, मतलब जिनको सबसे नीचे रखा गया है जात के दर्जे में, उन्हें अनुसूचित जाति बोला जाता है। तो अनुसूचित जात को पिछड़े हिंदू भी कहा जाता है और ये किसने कहा इस बात को आपको बताना है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ए, आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा घुरिये। घुरिये ने अनुसूचित जात को पिछड़ा हिंदू के नाम से संबोधित किया। देखते हैं next question. Question number two है, अपनी पुस्तक कास्ट इन इंडिया में जे एच हंटर ने अनुसूचित जातियों के को इंगित करने के लिए निम्न में से किसका प्रयोग किया? ये कास्ट, सबसे पहले आपको तो ये याद रखना है कि कास्ट इन इंडिया किसकी पुस्तक है, जे एच हंटन। ये भी आपके एग्जाम में क्वेश्चन बन सकता है कि कास्ट इन इंडिया नामक पुस्तक किसकी है, जे एच हंटन। इस पुस्तक में अनुसूचित जातियों को इंगित करने के लिए किसका प्रयोग किया गया, ये बताना है आपको। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बी, आपको बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा बहिष्कृत जातियाँ। क्या हो जाएगा राइट आंसर? बहिष्कृत जातियाँ, बी आपको बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। इसी प्रकार क्वेश्चन में आपके चार ऑप्शन दिए हो गए एग्जाम में और आपका एक ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट होगा। जो आंसर करेक्ट होगा उसी में आपको मार्क करना है। अगर आपका कोई भी आंसर गलत हो जाता है तो उसके नंबर काट लिए जाएंगे। प्रत्येक क्वेश्चन आधे नंबर का होता है। टोटल सौ क्वेश्चन होते हैं, आपका पेपर पचास नंबर का होता है फर्स्ट पेपर। ये टोटल ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आते हैं फर्स्ट पेपर में। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन।
क्वेश्चन नंबर तीन है हमारा, निम्नलिखित में से कौन कृषक जनजाति है? मतलब कौन सी जनजाति कृषि करने वाली है, ये बताना है आपको। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? अगर आपका कोई भी आंसर आपको आ रहा है तो उसका कमेंट बॉक्स में आंसर हमारे बताने से पहले दे दीजिए। इससे क्या होगा को आपका कॉन्फिडेंस बढ़ेगा। और वीडियो के लास्ट में आप ये कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि हमारे कितने क्वेश्चन सही हुए। इससे हम जानेंगे कि आपकी तैयारी कैसे चल रही है। तो बताइए राइट आंसर क्या हो जाएगा? डी आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ओरांव। ओरांव जनजाति जो है ये कृषक जनजाति है, खेती करने वाली जनजाति है। आपका राइट आंसर हो जाएगा डी। देखते हैं next question. Question number four हमारा, टोडा मुख्यतः एक है। क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर? टोडा मुख्यतः एक है। पशुपालक समुदाय, शिकार समुदाय, कृषि उन्मुख समुदाय और औद्योगिक श्रम उन्मुख समुदाय। क्या हो जाएगा राइट आंसर? बताना आप सभी को। तो राइट आंसर ए आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, पशुपालक समुदाय। अगर आपका इसको पीडीएफ चाहिए, इस वीडियो का आपको पीडीएफ चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और हमारे टेलीग्राम चैनल को भी आप ज्वाइन कर सकते हैं, उसमें हम पीडीएफ को शेयर करते हैं। क्वेश्चन नंबर पाँच है हमारा, भारतीय कृषक वर्ग का वर्गीकरण मालिक, किसान एवं मजदूर के रूप में किसने किया? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? बी आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, डी थार्नर। बी आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, डी थार्नर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर छः, दुर्खिम के अनुसार दबाव मूलक नियम किस प्रकार की एकता वाले समाजों की विशेषता है? चार ऑप्शन आपके सामने है, क्या हो जाएगा राइट आंसर? सी आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, यांत्रिक एकता वाले। सी आपका बिल्कुल क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा, यांत्रिक एकता वाले। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सात है हमारा, निम्नलिखित में से किस समाजशास्त्री का मत है कि समाज एक वास्तविकता है जो कि अपने प्रकार में व्यक्ति की वास्तविकता से भिन्न है? तो क्या हो जाएगा राइट आंसर? सी आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, दुर्खिम। सी आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। ये सारे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं आपके सोशियोलॉजी के first paper के। तो I hope कि आप लोग इसको बेहतर तरीके से पढ़ेंगे और अच्छे तरीके से तैयार करके एग्जाम देने जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर है आठ, संविधान के किस अनुच्छेद द्वारा राज्य विधानसभाओं में अनुसूचित जातियों एवं जनजातियों को प्रतिनिधित्व दिया गया है? क्या हो जाएगा राइट आंसर? बी आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा तीन सौ बत्तीस। आपको पता होगा संविधान में तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद हैं, अगर नहीं पता है तो याद कर लेना। टोटल संविधान में कितने अनुच्छेद हैं? तीन सौ पंचानवे, जिसमें तीन सौ बत्तीस अनुच्छेद में अनुसूचित जातियां एवं जनजातियों का प्रतिनिधित्व दिया गया है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? बी आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, नौ नंबर क्वेश्चन है, धोतुल किसका युवा ग्रह है? तो बताना क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर। ये सभी जनजातियों के नाम है दिए कि किस जनजाति का धोतुल युवा ग्रह है, ये समझिए आप। तो राइट आंसर हो जाएगा ए, आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा ए। गोंड, गोंड ये तमिलनाडु की जनजाति है गोंड। ए आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना, अगर आपको थोड़ा भी हेल्प हो रहा है इस वीडियो से तो वीडियो को लाइक करना और अपने मित्रों के साथ शेयर ज़रूर करना ताकि उनको भी हेल्प मिल सके। क्वेश्चन नंबर है टेन, समाज के निम्नलिखित सिद्धांतों में से हर्बर्ट स्पेंसर ने कौन सा सिद्धांत प्रस्तुत किया? चार ऑप्शन आपके सामने हैं, क्या हो जाएगा राइट आंसर? डी आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। इसमें जो करेक्ट आंसर है हम सिर्फ उसी को बताते हैं, चार ऑप्शन आप देख लेना। इसी प्रकार से चार ऑप्शन आपके सामने एग्जाम में दिए होंगे, एक ऑप्शन करेक्ट होगा। जो राइट आंसर है उसी पर आपको टिक करना होगा, गलत आंसर नहीं टिक करके आना है, नहीं तो आपका नंबर कट जाएगा। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? सावयवी सिद्धांत। डी आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर है ग्यारह, उत्तर औद्योगिक समाज शब्द का प्रयोग किसने किया? ग्यारह नंबर क्वेश्चन है, उत्तर औद्योगिक समाज शब्द का प्रयोग किसने किया था? क्या हो जाएगा राइट आंसर? ए आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, डेनियल बेल ने। ए आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, डेनियल बेल। अगला क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर है बारह। दोस्तों मैं आपको यकीन दिलाता हूं, अगर ये 500 क्वेश्चन का सीरीज आप तैयार कर लेते हैं तो आपके एग्जाम में टोटल 100 क्वेश्चन पूछे जाते हैं। 100 क्वेश्चन पूछे जाते हैं, 100 में से 90 क्वेश्चन अगर आपने करेक्ट करके नहीं आया तो हमारे चैनल के कमेंट बॉक्स में बताना कि हमारे सर इतने क्वेश्चन नहीं आए। अगर आप बिल्कुल अच्छी तरीके से तैयार कर लेते हैं तो मैं ये बिल्कुल विश्वास के साथ कह सकता हूँ कि 100 में से 90 क्वेश्चन करके आएंगे, जिसमें 45 नंबर आपके बिल्कुल कंफर्म हो जाएंगे। 45 टोटल 50 नंबर का क्वेश्चन होता है।
पेपर होता है, फर्स्ट पेपर, और इसमें 45 नंबर आपके आ जाएंगे, तो ये बहुत बड़ी बात है। चलिए देखते हैं इस क्वेश्चन को। क्वेश्चन नंबर 12, गद्दी जनजाति, ये गद्दी क्या है? जनजाति है। गद्दी जनजाति को कौन सा व्यवसाय करती है? बताना आपको कि ग-, ये गद्दी जनजाति जो है ये कौन सी व्यवसाय करती है। तो क्या हो जाएगा राइट आंसर? ए आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, पशुपालन। ये गद्दी जनजाति जो है ये पशुपालन अधिक करती है। गाय, भैंस, भेड़, बकरी, मतलब जितने प्रकार के जानवर, पालतू जानवर होते हैं, इनको जैसे बकरी को कमाई के रूप में और भैंस को दुग्ध उत्पादन के रूप में पालती है। तो ये गद्दी जनजाति जो होती है ये पशुपालन का अधिक व्यवसाय करती है, इसी इनका जीवन पर्यंत चलता रहता है। तो ये आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम। क्वेश्चन नंबर है 13, अनुसूचित जातियों को निर्योग्यताओं की दृष्टि से निम्नलिखित में से कौन सही है? तो राइट आंसर आपका हो जाएगा डी, करेक्ट आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी। आर्थिक नियोग्यता, सामाजिक निर्योग्यता, धार्मिक निर्योग्यता। अनुसूचित जातियों के लिए ये तीनों महत्वपूर्ण हैं। इनको समाज में भी जगह दिया जाए और जो ये पिछड़े वर्ग के लोग होते हैं इनको सहायता के रूप में सरकार से कुछ लाभ प्राप्त हो और धर्म में भी इनको स्वतंत्रता हो। प्रत्येक मंदिर मस्जिद में जाने के लिए इनको स्वतंत्र होना चाहिए, तो इसलिए इनको सभी स्वतंत्रताएं मिलनी चाहिए। राइट आंसर क्या हो जाएगा? डी, आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। जितने भी क्वेश्चन हम समझाते हैं बिल्कुल ध्यानपूर्वक अगर आपने पूरा वीडियो देख लिया तो मैं आपको विश्वास के साथ कह सकता हूं कि आपसे कोई भी क्वेश्चन एग्जाम में छूटेगा नहीं। इसके नेक्स्ट वाले वीडियो में हम समाजशास्त्र के जितने भी पुस्तकें एवं लेखक हैं उनका वीडियो लेकर आएंगे। पॉलिटी में जितने पुस्तकें एवं लेखक हैं उनका वीडियो लेकर आएंगे, क्योंकि पुस्तक एवं लेखक से 2 या 3 क्वेश्चन आपको ज़रूर देखने को मिलेगा और ये वो बहुत महत्वपूर्ण वीडियो रहेगा। तब तक आप इसको बिल्कुल अच्छी तरीके से तैयार कर लीजिए। 14 नंबर क्वेश्चन है हमारा, जजमानी व्यवस्था की विशेषता। जजमानी व्यवस्था की विशेषता है। जजमानी क्या होती है? आपको हम बता दें कि जो अभी भी अब जजमानी प्रथा तो एक तरह से बिल्कुल समाप्त हो गई। पहले क्या होता था कि जो जमींदार होते थे या लंबरदार होते थे, जिनके पास कई बीघों ज़मीन होती थी, बहुत का बड़ा कारोबार होता था, तो उनके यहाँ कुछ छोटे समुदाय के लोग जो गरीब लोग होते हैं उनका खेती करते थे।
कोई गाय भैंस पालता था, उनके घर का कार्य करता था, तो वही एक प्रकार से उनका परमानेंट, एक प्रकार से आप कह सकते हैं कि वर्तमान युग में नौकर। तो वो क्या होते थे, जजमान होते थे। अगर कोई काम खेती वाला जो कर रहा है वो उसका जमींदार का जजमान हो गया, वो हमेशा उसी को खेती करेगा, उनकी खेती की देख रेख करेगा, एक प्रकार से वो जजमान के तौर पर बना रहेगा। तो आप समझ गए होंगे कि जजमान किसे कहते हैं या जजमानी व्यवस्था किसे कहते हैं। अब आपको बताना कि जजमानी व्यवस्था की विशेषता है, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, पढ़ लीजिए। तो ए आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा कि जातियों के मध्य सेवाओं का प्रत्यक्ष आदान प्रदान, यानी वो छोटी कास्ट के लोग होते हैं जैसा कि हमने बताया, और जातियों के मध्य क्या होता है था, उनको आदान प्रदान की व्यवस्था की जाती थी। अगर वो उनको खेती करके अनाज देते हैं तो उसके बदले में उनको अनाज भी दिया जाता था, पैसा भी दिया जाता था कि उनका जीवन पर्यंत आसानी से चल सके। कुछ पंद्रह नंबर, जजमानी व्यवस्था आधारित थी। ये सारे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। राइट आंसर क्या हो जाएगा, ए, श्रम विपणन पर। जैसा कि हमने बताया कि खेती करते थे जमींदारों की और गाय भैंस पालते थे, उनका घर का कार्य करते थे, यानी वो श्रम अधिक करते थे जमींदारों के लिए, और वो उनको उसके श्रम के बदले में कुछ धन अनाज देते थे जिससे उनका जीवन चलता था। तो ये आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, श्रम विपणन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर है सोलह, छोर का एक गांव पुस्तक के लेखक कौन है? पुस्तक एवं आर्थर यानी लेखक से एक क्वेश्चन आपको जरूर देखने को मिलेगा, एक या दो या तीन, तीन क्वेश्चन तक कभी-कभी आ जाता है। तो इसका वीडियो हम नेक्स्ट वाले वीडियो में हम अपलोड कर देंगे, इसका वीडियो आने वाला है इसके बाद वाले वीडियो में, तो आप लोग उसको बिल्कुल अच्छे तरीके से तैयार कर लेना ताकि पुस्तक और लेखक संबंधित कोई भी क्वेश्चन अगर आता है तो छूटने ना पाए, क्योंकि ग्रेजुएशन बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है आपके करियर में। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, डी आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, डी एन मजूमदार। डी आपको बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। छोर का एक गांव, छोर का एक गांव नामक पुस्तक के लेखक जो हैं D M Majumdar. Next question देखते हैं, क्वेश्चन नंबर है सत्रह, खेतिहर समाज में प्रत्यक्ष नहीं होता है। सत्रह नंबर क्वेश्चन बताना है आपको, खेतिहर समाज में प्रत्यक्ष नहीं होता है। तो सी आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, प्रतिस्पर्धा।
नेक्स्ट क्वेश्चन देख, क्वेश्चन नंबर है अट्ठारह, निम्नलिखित में से कौन जनजाति समाज मात्र स्थानीय है? तो क्या हो जाएगा राइट आंसर? चार ऑप्शन आपके सामने है। सी आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, खासी जनजाति। क्या हो जाएगा? खासी जनजाति आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, यानी सी आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा उन्नीस नंबर क्वेश्चन है कि किस जनजाति में भाई तथा बहन एक छत के नीचे साथ साथ नहीं रह सकते, न ही वे एक साथ साथ भोजन कर सकते हैं। बहुत रीति रिवाज विभिन्न प्रकार की जनजातियों में देखने को मिलती है और एक जनजाति हमारी ऐसी भी है जिसमें भाई बहन एक छत के नीचे साथ साथ नहीं रह सकते और न ही वे एक साथ भोजन कर सकते हैं। तो वो कौन सी जनजाति है आपको बताना है। राइट आंसर हो जाएगा आपका ए, बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, बेड्डा जनजाति। बेड्डा जनजाति के अंतर्गत इस प्रकार की भिन्नताएं देखने को मिलती हैं। तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए, इसको आप याद रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर है बीस, निम्नलिखित में से किस जनजाति में महिला को एक संपत्ति के रूप में समझा जाता है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? सी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, सेमा नागा। सी आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, सेमा नागा। सेमा नागा जनजाति जो होती है वो महिला को एक संपत्ति के रूप में सम, समझता है या मानता है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आता है हमारा क्वेश्चन नंबर है इक्कीस, किस जनजाति में लड़कियों का कौमार्य अवस्था में विवाह संस्कार के रूप में लली बांधने की प्रणाली अपनाई जाती है? लली बांधने की प्रणाली अपनाई जाती है किस जनजाति में, बताना है आपको। राइट आंसर हो जाएगा सी, आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, नायर। नायर जनजाति में ऐसी प्रथा है कि लड़कियों को विवाह संस्कार में लली बांधने की प्रणाली को अपनाई जाती है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? सी आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, नायर। क्वेश्चन नंबर है बाईस, किस जनजाति में मानव हत्या करने की सामान्यतः न्याय संगतता मिली हुई है? जब हत्या करने वालों के अपराध को दांडिक भोज देने की दशा में माफ कर दिया जाता है। ऐसी कौन सी जनजाति है जहां मानव हत्या करने वाले को अपराध की दांडिक भोज देने की दशा में माफ कर दिया जाता है?
बी आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर है, गोंड जनजाति। गोंड जनजाति के अंतर्गत इस प्रकार की प्रथा पाई जाती है। अगला क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर है तेईस कि किस जनजाति के लोग वर्षा करने के लिए आग जलाकर धुआँ पैदा करते हैं ताकि आसमान में बादल छा जाए? ये प्रक्रिया किस जनजाति के अंतर्गत की जाती है? डी आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, हो जनजाति। कौन सी जनजाति? हो। राइट आंसर डी आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर है चौबीस, निम्न में से कौन समाज को एक संतुलित व्यवस्था के रूप में देखता है? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, जल्दी से बताना है। सी आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। ये ई नहीं, ये सी है। सी आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। बी पेरोटो। बी पेरोटो जनजाति होती है वो समाज को एक संतुलित व्यवस्था के रूप में देखती है। किसमें? संतुलित व्यवस्था के रूप में, यानी समाज में निवास करने वाले सभी व्यक्तियों को एक समान रूप से देखती है। कौन सी जनजाति? बी पैरोट। याद रखना आप, सी आपका इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर है पच्चीस, किस समाज में सर्वप्रथम वर्ग संरचना विकसित हुई है? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो सी आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, कृषक समाज में। सी आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, कृषक समाज में। अगला क्वेश्चन हमारा कि अनुसूचित जाति जनजाति उत्पीड़न निरोधक अधिनियम किस वर्ष में पारित हुआ? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा आपके एग्जाम के लिए, बताना आप सभी को क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर। तो डी आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ नवासी। डी आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ नवासी। सत्ताईस नंबर क्वेश्चन है कि ग माइनसेप्ट शब्द निम्नलिखित में से किसको व्यक्त करता है? ग माइनसेप्ट शब्द किसको व्यक्त करता है ये आपको बताना है। तो राइट आंसर बी आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, विकासशील समाज को। जो विकासशील समाज होते हैं, अग्रसर समाज होते हैं, जिसमें निरंतर आगे बढ़ने की प्रक्रिया होती रहती है, उसे गन माइंडसेट शब्द संबोधित किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस, ग्रामीण समुदाय को प्रभावित करने वाला सामाजिक कारक कौन सा नहीं है? ध्यान देना, क्वेश्चन में पूछा गया कौन सा नहीं है, यानी ग्रामीण समुदाय को प्रभावित करने वाला कारक कौन सा नहीं है, ये पूछा गया है। अट्ठाईस नंबर क्या हो जाएगा क्वेश्चन?
बी आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, सुरक्षा। राइट आंसर क्या हो जाएगा? बी। क्वेश्चन नंबर है उनतीस हमारा, परिवीक्षा विवाह की प्रथा निम्न में से किस जनजाति में पाई जाती है? विवाह भी कई प्रकार के होते हैं, उनमें से एक परिवीक्षा विवाह है। ये प्रथा किस जनजाति में पाई जाती है, आपको बताना है। बी आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, कुकी जनजाति। किसमें? कुकी जनजाति में परिवीक्षा विवाह की प्रथा पाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम। क्वेश्चन नंबर तीस हमारा, निम्नलिखित जनजातियों में से किस एक में भातृ बहुपति विवाह प्रचलित है? ये भी एक विवाह है भातृ बहुपति, तो आपको बताना है क्या हो जाएगा राइट आंसर। तो बी आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, खासी। खासी जनजाति में भातृ बहुपति विवाह प्रचलित है, तो बी आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। विवाह से रिलेटेड एक क्वेश्चन आपके एग्जाम में जरूर बनेगा, इससे इसलिए आपको ये क्वेश्चन बिल्कुल ध्यानपूर्वक देखना है। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर है इकतीस, किसने कहा समाज अपनेपन की चेतना है? ये बात किसने बताई कि समाज अपनेपन की चेतना है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? ए आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, गिडेंस। ए आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, समाज अपनेपन की चेतना है, किसने कहा? गिडेंस। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर है बत्तीस, किसने कहा समाज मूल स्वतंत्र नहीं हो सकता? समाज मूल स्वतंत्र नहीं हो सकता, इस बात को किसने कहा? तो क्या हो जाएगा राइट आंसर? बी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ये दुर्खिम है, दुर्खिम नहीं है, याद रखना। बी आपको बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। इस बात को दुर्खिम ने कहा कि समाज मूल स्वतंत्र नहीं हो सकता। क्वेश्चन नंबर आता है हमारा तेईस, निम्नलिखित जनजातियों में से कौन सी उत्तराखंड में निवास करती है? वीडियो अगर आपको थोड़ी भी हेल्पफुल लग रही है तो बिल्कुल लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करना, ये आपका दायित्व बनता है। तो बताना इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा कि किस निम्नलिखित में से जनजातियों में से कौन सी उत्तराखंड में निवास करती है? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? डी आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, राजी। राजी जनजाति उत्तराखंड में निवास करती है, याद रखना। डी आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर आता है थर्टी फोर, किसने कहा समाज के बिना पुरुष या तो पशु है या फिर ईश्वर?
कितनी बड़ी तुलना किस की है कि समाज के बिना, यानी व्यक्तियों के बिना, समाज के बिना, एक अच्छे समुदाय के बिना पुरुष या तो पशु है या फिर ईश्वर। इस बात को किसने कहा, आपको ध्यान रखना, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। राइट आंसर क्या हो जाएगा? ए आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, हीगल ने। इस बात को हीगल ने बताया कि समाज के बिना पुरुष या तो पशु है या तो ईश्वर है। ये आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। इस बात को आपको याद रखना है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी है। देखते हैं नेक्स्ट भी क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर है पैंतीस, नगरवाद का अर्थ है, बताना सभी को क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर। बी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, जीवन शैली। बी आपको बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, जीवन शैली। अब नगर का वाद का अर्थ आपके एग्जाम में अगर आ गया कि नगरवाद का अर्थ है, तो नगर से नगर देखकर टिक नहीं लगा देना है आपको कि नगर के भौतिक आकार में वृद्धि, ग्रामीणी नगरीय प्रवास, नगरीय जनसंख्या में वृद्धि। आपको ये याद होना चाहिए कि नगरवाद यानी नगर में निवास करने वाले लोग जो होते हैं वो जीवन शैली पर से प्रभावित होते हैं, किस प्रकार के जीवन वो जीना पसंद करते हैं। तो नगरवाद का अर्थ क्या है? जीवन शैली। बी आपको बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, याद रखना। ये सारे क्वेश्चन बिल्कुल ध्यानपूर्वक देखेंगे तभी आप समझ पाएंगे। अगर आपको एक बार में ही सारे क्वेश्चन नहीं याद होते हैं, वीडियो को दो बार देखिए, तीन बार देखिए, आपके एग्जाम तक ये क्वेश्चन सारे रट जाएंगे। अगर आपको याद भी नहीं आ रहा है तो अगर एग्जाम में ये क्वेश्चन आ गया तो आप आंसर देखकर टिक सक, कर सकते हैं, बिल्कुल सही टिक कर सकते हैं अगर आपने वीडियो को ध्यानपूर्वक देखा है तो। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर है छत्तीस, कौन ग्राम समुदाय की विशेषता नहीं है? बताना आप क्या हो जाएगा राइट आंसर। डी आपको बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, औपचारिक संबंध, ये ग्राम समुदाय की विशेषता नहीं है। डी आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। सैंतीस नंबर क्वेश्चन है, यह कथन किसका है कि नगरीयता एक जीवन शैली है? बताना है आपको। अभी हमने बताया कि नगरीयता क्या है, एक जीवन शैली है। आगे वाले नगरवाद का अर्थ क्या था? जीवन शैली। तो आपको ये क्वेश्चन याद भी हो गया होगा कि नगरवाद का अर्थ क्या है, जीवन शैली। अब यहाँ पूछा गया है कि नगरीयता एक जीवन शैली है, ये कथन किसका है? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? डी आपको बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, एल बिर्थ। डी आपको बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, एल बिर्थ। तो याद रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर है अड़तीस, एक समूह के रूप में जनजाति किसके सबसे अधिक समीप है? बताना है क्या हो जाएगा राइट आंसर।
डी आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, समुदाय के। डी आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। चार ऑप्शन हमको पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, आप लोग हमारे बताने से पहले ये चार ऑप्शन पढ़ लिया करें। जो ऑप्शन आपको लगता है कि ये सही है उसका कमेंट बॉक्स में हमारे बताने से पहले आंसर दे दीजिए। अगर गलत भी होगा तो इससे क्या होगा कि आपको पता चल जाएगा कि इसका राइट आंसर क्या होगा। उनतालीस नंबर क्वेश्चन है, बोगार्डस के अनुसार समुदाय की आवश्यक अंग है। डी आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। ये तीनों आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। सामाजिक समूह, एक समुदाय में सामाजिक समूह का होना बहुत आवश्यक है। हम की भावना, अपनेपन की भावना होना बहुत आवश्यक है। निश्चित भूभाग, जमीन का भी होना एक समुदाय में बहुत आवश्यक है, क्योंकि बिना जमीन का कोई भी व्यक्ति को जीवन मुश्किल हो सकता है। तो इसलिए तीनों बिल्कुल महत्वपूर्ण हैं, यानी डी आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, उपरोक्त सभी। देखते हैं अगला क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर है चालीस, ग्रामीण समाज किस प्रकार का समाज है? यानी जो गांव में निवास करने वाली जनता है या समाज है वो किस प्रकार का समाज है, ये आपको बताना है। राइट आंसर क्या हो जाएगा? ए आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, सरल समाज। अब इसका मतलब क्या हुआ सरल समाज का मतलब, तो ध्यान देना कि गांव में जो निवास करने वाली जनता होती है उसको समर, सरल समाज कहा जाता है। क्या कहा जाता है? सरल समाज। सरल समाज इसलिए कहा जाता है क्योंकि गांव की जनता बिल्कुल सभ्य जनता होती है, एक दूसरे के प्रति अपना दायित्व का निर्वहन करने में सक्षम होती है, एक दूसरे का सहयोग करने में और एक दूसरे के साथ खड़े होने में इसका बहुत ही योगदान है। तो इसलिए बिल्कुल सरल स्वभाव के व्यक्ति होते हैं समाज में निवास करने वाले, गांव में निवास करने वाले व्यक्ति, इसलिए इनको बिल्कुल सरल समाज की संज्ञा दी गई है। तो याद रखना ए आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, सरल समाज। ग्रामीण समाज कैसा है? सरल समाज। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखना आप। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर है इकतालीस, लघु समुदाय पलने से लेकर शमशान तक के जीवन का संयोजन किसने कहा है? ध्यान देना यहाँ पर, पलने, पलने क्या होता है कि जिसमें जो बच्चा जन्म लेता है तो लगभग एक से दो वर्ष तक उसको पलने में झुलाया जाता है। याद है ना कि जो झूलना डाल दिया जाता है वो क्या होता है? पलना। वहाँ से लेकर शमशान तक का जीवन का संयोजन, ये क्या है? लघु समुदाय है। इस बात को किसने कहा? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? सी आपको बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, रेड फील्ड। याद रखना रेड फील्ड इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये पूछा भी जाता है।
क्वेश्चन नंबर आता है बयालीस, निम्नलिखित में से कौन सी विशेषता समुदाय की नहीं है? समुदाय का अर्थ समझ रहे हैं आप लोग, जब कई लोग इकट्ठा होते हैं, एक समाज के लोग इकट्ठा होते हैं तो उसे समुदाय बोला जाता है। तो आपको बताना है कि कौन सी विशेषता समुदाय की नहीं हो सकती है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? डी, ऐच्छिक सदस्यता। डी आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, ऐच्छिक सदस्यता। क्वेश्चन नंबर है तिरालीस, समुदाय की पहचान यह है कि व्यक्ति अपना संपूर्ण जीवन पूर्ण रूप से उसी में व्यतीत कर सकता है। लेखक बताइए। इस बात को किसने कहा कि समुदाय की पहचान यह है कि व्यक्ति अपना संपूर्ण जीवन पूर्ण रूप से उसी में व्यतीत कर सकता है? तो बी आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, आग बर्न। बी आपको बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर है चौवालीस, निम्नलिखित में से कौन एक ग्रामीण एक ग्रामीण है, कौन एक ग्रामीण जीवन की प्रमुख विशेषता है? तो बताना है आपको क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर। ए आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, परिवारवाद। ओके, ग्रामीण जीवन यानी गांव के निवास करने वाला जीवन जो होता है, छोटे-छोटे गांव होते हैं हमारे यहाँ, सिटी कस्बा को छोड़कर जो छोटे-छोटे गांव होते हैं जहाँ बिल्कुल छोटे यानी निर्धन, एक तरह से आप लोग कह सकते हैं कि निर्धन लोग निवास करते हैं, किसान लोग निवास करते हैं, अनुसूचित जनजाति निवास करती है। तो उस गांव की एक विशेषता है कि वहाँ परिवारवाद चलता है। क्या चलता है? परिवारवाद। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? ए आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। परिवारवाद का अर्थ आप लोग समझ रहे हैं ना कि परिवार को एक साथ लेकर चलना, ये एक गांव की यानी ग्रामीण की एक विशेषता है। इस बात को आप याद रखना, ए आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर है पैंतालीस, इंडियन विलेज नामक पुस्तक के लेखक हैं। हमने बता दिया है कि नेक्स्ट वाला वीडियो जो आएगा हमारा, उसमें सभी पुस्तक जितने भी आपके समाजशास्त्र के क्वेश्चन हैं, पुस्तक और उनके लेखक से रिलेटेड, उन सारे क्वेश्चनों को हमने एक ही वीडियो में सेलेक्ट कर दिया है। अगर आपने उस वीडियो को ध्यानपूर्वक देख लिया तो मैं यकीन दिलाता हूँ कि दो से तीन नंबर आपको बिल्कुल फिक्स हो जाएगा, कंफर्म हो जाएगा, अगर ध्यानपूर्वक उस वीडियो को देखा है। देखिए, पुस्तक और उनके लेखक से रिलेटेड क्वेश्चन दो तीन हमेशा प्रत्येक वर्ष बनता ही है। तो आपको ये बताना है कि इंडियन विलेज, इंडियन विलेज नामक पुस्तक के लेखक कौन है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? डी आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा।
एल्ड्रिन मेयर। डी आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर है छियालीस, समुदाय का वर्गीकरण आदिम, पूर्व औद्योगिक, औद्योगिक और महानगरीय समुदाय के रूप में किसने किया? डी आंसर हो जाएगा आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर, कार्टिस और कोलमैन। अगला क्वेश्चन हमारा सैंतालीस नंबर क्वेश्चन है, एक नगर में रहने वाले लोगों को संबोधित करने के लिए कौन सी अवधारणा का प्रयोग किया जाएगा? तो ए आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, समुदाय। बिल्कुल इजी क्वेश्चन होते हैं, बस आपको ध्यानपूर्वक कंसंट्रेट होकर पढ़ने की ज़रूरत है। अगर आपने सावधानीपूर्वक इन क्वेश्चनों को पढ़ लिया तो मैं आपको आशा दिलाता हूँ कि कोई भी क्वेश्चन आपसे गलत नहीं होगा। तो जैसा कि इस क्वेश्चन में पूछा गया है कि एक नगर में रहने वाले लोगों को संबोधित करने के लिए कौन सी अवधारणा का प्रयोग किया जाएगा, तो समुदाय, यानी किसी नगर में रहने वाले लोगों को अगर किसी विषय वस्तु के विषय में बताना है तो एक समुदाय में उनको इकट्ठा करना होगा। जो सारे व्यक्ति एक जगह पे इकट्ठा होते हैं उसी को समुदाय कहते हैं। और जब सभी व्यक्ति एक साथ मिलकर एक सभा में बैठ जाएंगे तो उसको संबोधित करने में आसानी होगी और बताने में आसानी होगी। तो याद रखना समुदाय बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अड़तालीस नंबर क्वेश्चन है, लघु समुदाय की अवधारणा किस संदर्भ में अधिक प्रासंगिक है? तो राइट आंसर ए आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ग्रामीण। लघु समुदाय कहाँ निवास करती है? ग्रामीण में। तो याद रखना राइट आंसर क्या हो जाएगा, ए आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर है उनचास, उनचास नंबर क्वेश्चन हमारा, निम्न में से कौन सी विशेषता नगरीय समुदाय की है? अब देखिए यहाँ नगर आ गया, कस्बा, सिटी, किसको कुछ भी कह सकते हैं आप, नगर कह सकते हैं, कस्बा कह सकते हैं, सिटी कह सकते हैं, शहर कह सकते हैं। तो अब आपको बताना है कि शहर की समुदाय की व्यवस्था कैसी है, क्या विशेषता होती है इसकी, ये आपको बताना है। डी आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ये सभी। ये गैर कृषि व्यवस्था, शहर में कभी कृषि नहीं होती है। औद्योगिक काम भले हो सकते हैं, फैक्ट्रियां लग सकती हैं, उद्योग किए जा सकते हैं, कपड़े बनाए जा सकते हैं, जूते चप्पल बनाए जा सकते हैं, साइकिलें बनाई जा सकती हैं, मोटरसाइकिलें बनाई जा सकती हैं, लेकिन कृषि की व्यवस्था आपको नगर में देखने को कहीं नहीं मिलेगी, क्योंकि वहाँ पर ज़मीन उपजाऊ होती ही नहीं, पानी की व्यवस्था सही नहीं होती, तो नगर में आपको कृषि की व्यवस्था देखने को नहीं मिलेगी। तो आप आसानी से जान सकते हैं कि गैर कृषि व्यवस्था इसकी विशेषता है बड़ा आकार। नगर का काफ़ी भव्य आकार होता है, बड़ा आकार होता है, जनसंख्या अधिक होती है नगरीय जनसंख्या, क्योंकि आज के समय में देहात के लोग भी नगर में रहना पसंद करते हैं। यहाँ से ज़्यादातर के देहाती लोग यानी गांव के लोग, ग्रामीण समुदाय के लोग जा कर के नगर में बसने का प्रयास करते हैं। तो बड़ा आकार हो गया उसका, यानी जनसंख्या अधिक हो गई, बड़ा आकार। अधिक जनसंख्या घनत्व, जैसा कि हमने बताया कि जनसंख्या अधिक है नगर की, तो ये सभी विशेषताएं हैं नगर के समुदाय की। तो आपको ये भी क्वेश्चन बिल्कुल आसानी से समझ में आ गया होगा। राइट आंसर क्या हो जाएगा? डी। ऐसे क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं, अगर आपने ध्यानपूर्वक क्वेश्चनों को पढ़ लिया तो छूटेगा नहीं क्वेश्चन, मैं आपको गारंटी देता हूँ। इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन हमारा पचास नंबर, नगरीय जीवन पद्धति के लिए नगरीयता की अवधारणा किसने प्रतिपादित की? क्या हो जाएगा राइट आंसर, ये आपको बताना है। तो सी आपको बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, बिर्थ। बिर्थ आपको बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, जो नगरीय जीवन पद्धति के लिए नगर की अवधारणा किया था बिर्थ। अब इन्होंने बताया कि नगर के लोग कैसे निवास करेंगे, उनके पास तो ज़मीन है नहीं खेती करने के लिए, तो अब वो किसी न किसी भी प्रकार के अपना उद्योग चालू करेंगे, दुकानें खोलेंगे अपने जीवन पर्यंत के लिए, किसी भी फैक्ट्री में, दूसरे के फैक्ट्री में काम कर रहे हैं या फिर अपना खुद की फैक्ट्री लगाए हैं। इस प्रकार नगरीय जीवन चलता है, नगर के लोगों का जीवन चलता है। तो मिलते हैं इसके नेक्स्ट वाले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।